Hi Avicore family, this side Avi Sharma. I hope आप बहुत अच्छे होंगे एंड आपकी फैमिली भी अच्छी होगी। एंड आज की शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड, ओके क्या हो रहा है? एक दो तीन चार, ओहो अच्छा ठीक है। ये कैंडल ग्रीन बनेगा, ये कैंडल ग्रीन बनेगा, ये वाला कैंडल देखना ग्रीन चला जाएगा। मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ, क्योंकि आपको पता है यार मैं शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड लेता हूँ वीडियो स्टार्ट होते ही। ये तीस सेकंड की ट्रेड ली है मैंने, तीस सेकंड में ही आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। क्या तीस सेकंड में ही आपको आज मैं बताने वाला हूँ short short pattern, short short चीजें। देखो कैंडल तो ग्रीन बनेगा भाई, चल ऊपर। अरे यार कैंडल तो ग्रीन नहीं बना, और ट्रेड भी देखो हमारी लॉस कराने के चक्कर में मार्केट टू वन ट्रेड तो हमारी यार विन हो चुकी है, ट्रेड तो हमारी विन हो चुकी है, लेकिन कैंडल नहीं बना साला ग्रीन, क्योंकि डोजी कैंडल बन गया, डोजी। तो क्या बोलती है पब्लिक, क्या मुझे एक और ट्रेड लेनी चाहिए? तो फिर देखो डोजी बन गया, इसने बदतमीजी कर दी। कैंडल तो देखो ग्रीन बनता है यार, मैं बोल रहा हूँ कैंडल तो ग्रीन बनता है, ऐसा हो नहीं सकता कि कैंडल ग्रीन ना बने। तो my dear friend ठीक है, लाइव ट्रेड भी करेंगे, don't worry. आज मैं लाइव ट्रेड लेके दिखाऊंगा, सारी चीजें आप लोगों को मैं दिखाऊंगा। कैंडल ग्रीन नहीं बना तो क्या हो गया, आज आपको बहुत कुछ बताने वाला हूँ, ठीक है। आज देखो तीस सेकंड में बताऊंगा, पहली बात तीस सेकंड में शॉर्ट शॉर्ट चीजें बताऊंगा। वीडियो देख रहे हो ना तो इसकी मत करना मेरी जान, इसकी मत करना my dear friends, क्योंकि आप लोगों को पता है यार ब्रदर्स, जो चीज मैं लेके आता हूं वो यूट्यूब पर क्या यार वो कहीं भी नहीं मिलेगी, वो मैं ही बताऊंगा पर्सनली आपको गाइड कर रहा हूँ, शॉर्ट शॉर्ट पैटर्न बता रहा हूँ। मार्केट में बहुत अच्छा काम कर रहा है, बहुत अच्छा प्रॉफिट भी दे रहा है, ठीक है। तो बिना स्किप किए पहले तो वीडियो देखनी है, लाइक कर देना वीडियो को एंड कमेंट भी प्यारा सा कर देना। एंड अगर नेक्स्ट वीडियो आपके टॉपिक पर ही चाहिए, आपको अपने टॉपिक पर नेक्स्ट वीडियो चाहिए ना, तो भाई साहब सीधी सीधी वाली बात है कि कमेंट कर देना, बोल देना कि भाई इस इस टॉपिक पर मुझे वीडियो चाहिए, मैं डेफिनेटली आपके कमेंट को पढ़कर आपके ही टॉपिक पे मैं वीडियो ले आऊंगा। तो कमेंट कर देना नेक्स्ट वीडियो किस पर चाहिए था, ठीक है। हम फालतू की बातें ना करके सीधा टॉपिक पे आते हैं, मेन मुद्दे पे आते हैं कि 30 सेकंड में ऐसा क्या पैटर्न काम कर रहा है, ऐसी क्या चीजें काम कर रही हैं जो मार्केट में बहुत अच्छा प्रॉफिट दे रही हैं, ठीक है। कहाँ क्या करना है, क्या गलती नहीं करनी है, कहाँ ट्रेड लेनी है, कहाँ ट्रेड नहीं लेनी है, वो सारी चीजें मैं आप लोगों को गाइड करूंगा, इस पूरी वीडियो में मैं आपको समझा दूंगा, ठीक है। तो चलो चलते हैं, थोड़ा सा एक मिनट, ओके तो चलते हैं। बिल्कुल सब चीजें ठीक हैं, हमारी आवाज भी बहुत अच्छी है, आवाज भी ठीक चल रही है। तो देखो सुनो, आप लोगों को करना क्या है, सिंपल सी वाली बात है, आपको तीस सेकंड का चार्ट ओपन करना है। क्या तीस सेकंड का चार्ट ओपन करना है और तीस सेकंड का ही आपको क्या करना है, टाइम सेट करना है। तीस सेकंड का आपको टाइम सेट कर लेना है, सिंपल सिंपल, क्योंकि तीस सेकंड का चार्ट है तो तीस सेकंड की ही ट्रेड लगेगी, सिंपल। और प्रॉफिट की बात करूं तो देखो प्रॉफिट तो बहुत अच्छा मिल रहा है मार्केट में, ठीक है, प्रॉफिट बहुत अच्छा मिल रहा है तो समझ लेना है।
अब देखो मार्केट में पैटर्न क्या है, तीस सेकंड में ऐसा क्या पैटर्न काम कर रहा है। तो देखो दो चीज बताऊंगा। सबसे पहली बात मैं एक चीज नहीं बताऊंगा, एक तो बताऊंगा इंडिकेटर के बारे में, जो इंडिकेटर बहुत अच्छा काम कर रहा है मार्केट में, क्या इंडिकेटर बहुत अच्छा काम कर रहा है, और एक बताने वाला हूँ शॉर्ट शॉर्ट पैटर्न के ऊपर, ठीक है। शॉर्ट शॉर्ट पैटर्न बहुत सिंपल सा है, बहुत जल्दी आपको क्लियर कर देता हूँ। देखो सुनो, कभी भी मार्केट में, कभी भी मार्केट में, कभी भी मार्केट में रेड और ग्रीन कैंडल आपको दिख जाए, क्या रेड और ग्रीन कैंडल आपको दिख जाए। देखो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि यार बहुत ज्यादा बातें करते हो, भाई मेरी आदत है बहुत ज्यादा बातें करके और प्यार से समझाने की, जिससे बहुत सारे लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आता है। अब जिसके समझ में नहीं आता है, जिसको लगता है मैं फालतू की बातें करता हूँ, तो भाई चले जाओ, कोई बात नहीं है, ठीक है ना। क्योंकि आपको पता है मैं सिंपल तरीके से समझाऊंगा, प्यार से समझाऊंगा, प्यार से ही समझ में आप लोगों के आएगा आएगा, ठीक है। तो देखो एक फॉर्मूला आपको बता रहा हूँ कि रेड कैंडल और ग्रीन कैंडल दोनों आप कैंडल को दिख जाएं और दोनों कैंडल में सबसे नीचे जिसकी ज्यादा वीक होगी, जिसकी ज्यादा वीक होगी तो पांचवा कैंडल वही बनेगा। क्या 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 बोला मैंने पता है? रेड कैंडल ग्रीन कैंडल के नीचे जिस किसी की भी वीक सबसे ज्यादा बड़ी होगी तो पांचवा कैंडल वही बनेगा। तो देखो सुनो, रेड कैंडल की वीक तो यहां पर बिल्कुल भी नहीं है। माउस के सर्कल पे ध्यान दो, मेरी बातों पे ध्यान दो। रेड कैंडल की नीचे तो कोई भी वीक भी है नहीं, ग्रीन कैंडल की वीक है तो इसका मतलब ग्रीन कैंडल की वीक बड़ी है। तो पांचवा कैंडल कैसे, दोनों कैंडलों को छोड़ते हैं इनको, रेड और ग्रीन को छोड़ने के बाद में यहां से गिनो, एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल, चार कैंडल, पांचवा कैंडल क्या बना, पांचवा कैंडल क्या बना, ग्रीन बना, ग्रीन बना। हो गई ना शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड। चलो ठीक है, ये भी ट्रेड शॉर्ट शॉर्ट हो गई है, तो ये तो बन गया भाई सीधा सीधा क्या, ग्रीन। अब यहां भी देखो फॉर्मूला क्या कर रहा है, रेड कैंडल, यहां भी तो है भाई रेड और ग्रीन, देखो यहां भी देखो, देखो ये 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 दिख रहा है ना, रेड कैंडल, रेड कैंडल के बाद में ग्रीन कैंडल, ग्रीन दोनों कैंडल हैं, तो ग्रीन कैंडल की वीक तो देखो कितनी बड़ी है। जब ग्रीन कैंडल की इतनी बड़ी वीक है तो कौन सा कैंडल बना है पांच में देखते हैं, एक कैंडल, दो, तीन, चार, पांच, और भाई साहब पांचवा कैंडल भी यहां भी देखो ग्रीन बना है। इतनी प्यारी प्यारी शॉर्ट शॉर्ट रेट दे दी भाई साहब। चलो ठीक है, अब देखो अब आते हैं यहाँ पर क्या बोलते हैं पब्लिक, यहाँ पे देखो क्या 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 क्या, यहाँ भी तो देखो रेड और ग्रीन कैंडल है, यहाँ पर रेड और ग्रीन कैंडल है। भाई ग्रीन कैंडल नहीं है, वो डोजी कैंडल है, जो कैंडल है ही नहीं है, ठीक है, वो बस बन गया है डोजी कैंडल ना, जिसकी बॉडी है ना कुछ है इसका, ठीक है। तो ऐसे कैंडल पे कभी भी जज करके ट्रेड नहीं ले, ली जाती, जस्ट इग्नोर। हमेशा बोलूंगा डोजी कैंडल को अवॉइड करना। अगर आपको शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड चाहिए, अगर आप अपना लॉस नहीं चाहते माय डियर फ्रेंड, तो सिंपल सी वाली बात है, डोजी कैंडल को अवॉइड करना, ठीक है, सिंपल, ठीक है ना। एंड कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा वीआईपी ग्रुप का, आज जाना शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड पर फोकस करना, मेरे साथ मिलके डेली की 50 ट्रेड से भी ज्यादा शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड में प्रोवाइड कर रहा हूँ ग्रुप के अंदर में देखना। और कल ही मैंने 70 ट्रेड 75 ट्रेड शॉर्ट शॉर्ट हुई थी और छह सब छह नहीं आठ ट्रेड हमारी लॉस हुई थी और 75 ट्रेड हमारी शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड विन हुई थी। तो ठीक है, this is a power only Avi Sharma Avicore, ठीक है, क्योंकि जो चीज बोलता हूँ वो मार्केट में होता है, वो सारी चीजें आप लोगों को पता ही पता है, ठीक है। तो ये देखो, ये चीज सबसे पहले क्लियर हो चुकी है। डोजी कैंडल पर कभी भी हम यहाँ से गिनेंगे नहीं, आगे जाके हम बिल्कुल भी नहीं चलेंगे, ठीक है। तो चलो ये चीजें क्लियर हो गई। अब देखो यहाँ भी देखो red candle green candle, red candle की वीक ही नहीं है, ग्रीन कैंडल की बड़ी वीक है, तो पांचवा कैंडल भी ग्रीन ही बनेगा। तो एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल, चार कैंडल, पांचवा कैंडल डोजी बनेगा, तब भी हमारी ट्रेड विन हो चुकी है। लेकिन यहाँ पांचवा कैंडल तो ट्रेड लेनी थी हमको, तो तब जाके डोजी बना, लेकिन तब भी हमारी ट्रेड विन है। लेकिन आपको यहाँ से ये नहीं गिनना कि रेड कैंडल और ग्रीन कैंडल ये वाले यहाँ से आपको कंटिन्यू आगे नहीं करना, वरना आप अपना लॉस खा लोगे मार्केट में, ये मेरी गारंटी है। अगर आप मेरी बातों पर चलेंगे तभी आप प्रॉफिट कर पाएंगे। देखो मैं एक नहीं हजार जगह लेके चल रहा हूं, सब चीजें फॉर्मूला दिखा रहा हूं जो मार्केट में हो रहा है, एंड लाइव ट्रेड करके दिखाऊंगा कहां मेरा लॉस होगा, कहां मेरा प्रॉफिट होगा, हर चीज में दिखाऊंगा, कैसे लॉस होने के बाद में रिकवरी करेंगे, वो सारी चीजें आप लोगों के सामने मैं सब कुछ दिखाऊंगा ही दिखाऊंगा, ठीक है। तो ओके, तो चलते हैं, थोड़ा चार्ट को बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। ओके, यहाँ भी देखो रेड कैंडल के बाद में ग्रीन कैंडल, ग्रीन कैंडल की वीक पड़ी है, तो एक दो तीन चार पांच, पांचवा कैंडल रेड बन गया, लॉस हो गया, एमटीजी विन। एमटीजी का मतलब तो समझते ही हो ना यार तुम, एमटीजी तो सिंपल चीज है। राइट लॉस होने के बाद में सेम डायरेक्शन में डबल अमाउंट की ट्रेड लेना, एमटीजी विन। तो यही फोकस करना है, यही शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड आपको प्रोवाइड कराएगा, अदरवाइज इसके अलावा कुछ भी नहीं करना मार्केट में। यहाँ भी देखो red candle, green candle, green candle की वीक पड़ी, तो एक दो तीन चार पांच, पांचवा कैंडल देखो यहाँ पे भी ग्रीन बन चुका है, यहाँ भी शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड हो चुकी है। अब देखते हैं भाई कि यहाँ देखो मिल गया, यहाँ देखो रेड कैंडल की वीक सबसे बड़ी है और ग्रीन कैंडल की वीक है ही नहीं है, मतलब है वो छोटी सी नुन्नी सी है, ठीक है, सिंपल छोटी सी वीक है। अब देखो देखो रेड कैंडल की वीक इतनी बड़ी है तो पांचवा कैंडल क्या बनता है, तो देखो एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल, चार कैंडल, पांचवा कैंडल, पांचवा कैंडल रेड बन गया। भाई शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड है, काम कर रहा है, पैटर्न बहुत अच्छा मार्केट में पैसा दे रहा है। मैं तुम्हें सिंपल वाली बात बता रहा हूँ, ठीक है, पैसा दे रहा है, मैंने भी प्रॉफिट अच्छा खासा बनाया, अच्छे अच्छे खासा मैंने ट्रेड विन की है, तब जाके मैंने इस पर आपको वीडियो दे रहा हूँ, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप प्रॉफिट जनरेट कर लोगे मार्केट में, जो चीज हो रही है वो हो रही है। देखो यहाँ भी देखो red candle, green candle, green red candle की वीक देखो कितनी बड़ी है और ग्रीन कैंडल की छोटी है, तो इसका मतलब पांचवा कैंडल रेड ही आएगा। तो एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल, चार कैंडल, पांचवा कैंडल देखो रेड आ गया। हो रहा है ना मार्केट में जो चीज मैं बोल रहा हूँ, जिस कैंडल की जितनी ज्यादा नीचे बड़ी वीक होगी पांचवा कैंडल वही बनेगा। शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड है, फोकस कर लो और प्रॉफिट बना लोगे, ये मेरी गारंटी है। कहने का मेरा मतलब सिंपल, ठीक है, एक जगह नहीं हजार जगह आपको बैक टेस्टिंग करके दिखा दूंगा। जिस कैंडल की वीक बड़ी होगी वही पैटर्न प्रॉफिट देगा देगा। देखो यहां पर देखते हैं, यहां पर देखते हैं तो किस कैंडल की वीक बड़ी है यार, दोनों समान है।
भाई दोनों समान है, दोनों बिल्कुल समान है। देखते हैं पांचवा कैंडल क्या बना है, रेड के बाद में ग्रीन आ रहा है तो एक दो तीन चार पांच, पांचवा कैंडल ग्रीन ही बन रहा है और पांचवा कैंडल ग्रीन बना तो वीक है किसकी बड़ी? मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये वाला कैंडल जो है दोनों की समान वीक है, समान बिल्कुल, मतलब दोनों टक्कर पे हैं, दोनों टक्कर पे हैं, दोनों टक्कर पे हैं। ठीक है, चलो कोई वाली बात नहीं है, आप आराम से बैक टेस्टिंग करो, बैक टेस्टिंग करोगे तो प्रॉफिट करोगे और बैक टेस्टिंग करने के बाद सिंपल है, देखो प्रॉफिट करोगे आराम से कर लोगे, मैं सिंपल वाली बात बोलूंगा, ठीक है, प्रॉफिट कर लोगे। और कहीं कहीं पर मार्केट में अगर चीजें समझ में नहीं आ रही, सुन लो पहली बात इस पैटर्न की मैं सारी चीज बता दूं, कभी भी कोई चीज समझ में नहीं आ रही तो अपने दिमाग से लगा लिया करो। अगर मैंने पांचवा कैंडल बना, अगर पांचवा कैंडल आज सोचो मैंने वीडियो बनाई, वीडियो बनाने के बाद में एक महीने तक कंटिन्यू प्रॉफिट करा, प्रॉफिट करने के बाद में कभी भी मार्केट में पांचवा कैंडल नहीं आ रहा आपका सेम डायरेक्शन में, छठवां आ रहा है तो छठवें पर ट्राई करो, मतलब अपना दिमाग भी यूज किया करो आप, ठीक है ना। मार्केट में जो चीज मैं बोल रहा हूँ अगर वो नहीं हुई बाद में एक महीने के बाद में, क्योंकि मार्केट अपडेट होती रहती है, ठीक है ना, लेकिन जो चीज मैं बता रहा हूँ थोड़ा सा अपना दिमाग लगाओ कि पांचवा कैंडल नहीं आ रहा, छठवां कैंडल आ जाएगा, तो इस तरीके से आप प्रॉफिट को जनरेट करोगे। कैंडल की वीक किस डायरेक्शन में बढ़ी है उस पर ध्यान दो, और डोजी कैंडलों से बचो, जो कैंडलों की वीक ज्यादा बड़ी होगी, कैंडल की वीक ज्यादा, बॉडी छोटी है, तो उन कैंडल से आपको ट्रेड बिल्कुल भी नहीं लेनी है, ना वो काम करेंगी वो चीजें चीजें, ठीक है। जहां पर गैप अप हो रहा है, गैप डाउन हो रहा है, वहां भी काम नहीं करेगा, पहले सुन लो। रेड के बाद में ग्रीन, एक दो तीन चार पांचवा कैंडल। अब देखो यहाँ पे देखो रेड के बाद में ग्रीन तो है, एक दो तीन चार पांचवा कैंडल यहाँ पर ग्रीन के लिए जाना था, लेकिन रेड आ रहा है। लेकिन आ क्यों रहा है? क्योंकि यहाँ पर देखो दोनों रेड और ग्रीन कैंडल के नीचे वीक ही नहीं है। क्या नहीं है? वीक ही नहीं है। अब इंसान समझे क्या? लेकिन फिर भी मैं पचास डॉलर की ट्रेड लेता हूँ अप डायरेक्शन में। क्या लेता हूँ? पचास डॉलर की मैंने ट्रेड ली है, अप डायरेक्शन में ली है, वो भी तीस सेकंड की मैंने यहाँ पे ट्रेड लगाई है। अगर लॉस होगी प्रॉफिट होगी वो भी आप लोगों के सामने होनी है। बस मैंने लगा दी है, ऐसे अपने मन से लगा दी है, ठीक है, जो मुझे लग रहा है वो मैं लगा दी। लेकिन आप लोग अगर होते तो यहाँ पर ऐसा क्या करते कि आप डायरेक्शन में ट्रेड लेते। अब देखो फॉर्मूला तो वही चल रहा है मार्केट में, फॉर्मूला वही चल रहा है, रेड के बाद में ग्रीन आना, तो एक दो तीन चार पांचवा कैंडल रेड बना है, लेकिन एमटीजी हमारी ट्रेड विन होती है, एमटीजी ट्रेड होती है, ये मतलब कहने का मतलब, ठीक है। अब देखो सुनो, मैंने ये क्यों ली, अब ऐसा क्या है, क्या रीजन है, क्या नहीं है, तो देखो फॉर्मूला मैं आपको बता दूं, ये चीजें ऐसी मैंने क्यों चीजें मैंने क्रिएट की कि कैंडल की वीक होना चाहिए, और कैंडल की वीक यहाँ पर नहीं थी, कैंडल की वीक यहाँ पर नहीं थी, तब भी मैंने यहाँ पर ट्रेड ली, ऐसा क्यों? तो देखो सुनो, बड़े ध्यान से सुनना मेरी बातें। होता क्या है मार्केट में, ज्यादातर जो मार्केट काम करती है सत्तर परसेंट मार्केट किस पैटर्न पर काम करती है, मार्केट सत्तर परसेंट पैटर्न पर काम करती है कि रेड के बाद में ग्रीन आता है तो पांचवा कैंडल भी ग्रीन ही बनता है। पांचवा कैंडल अगर लॉस होता है तो एम्प्टी विन होती है। यहाँ पर कैंडल की वीक मायने नहीं रखी जाती, लेकिन होता क्या है, अगर आपको बिल्कुल निन्यानवे परसेंट श्योर होना है, हंड्रेड परसेंट श्योर होना है, तो अगर कैंडल की वीक होगी तो वहां पर आपकी एक्यूरेसी आपकी थोड़ी अच्छी हो जाएगी, जिससे जहां पर अगर बैक टू बैक लॉस होता है तो उस लॉस से आप बच जाएंगे। ठीक है, इसलिए कैंडल की वीक का फॉर्मूला होना बहुत ज्यादा जरूरी है, जिससे आप लोग समझ सकते हैं। ठीक है, तो इस बात का विशेष याद रखना। अब देखो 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 देखो, तुम्हें सब चीज बता दूंगा, सब चीज, कहाँ लॉस होगा कहाँ प्रॉफिट होता है। देखो सुनो, ये लोग बोलते हैं कि अरे बैक टेस्ट में तो कोई भी बता देगा, भाई बता तो कोई भी देगा, लेकिन जो चीज मैं बताऊंगा वो हर कोई नहीं बताएगा। एक ही पैटर्न में मैं बड़े ध्यान से समझा रहा हूँ कि देखो रेड कैंडल के बाद में ग्रीन तो आ रहा है, अब ग्रीन आने के बाद में कैंडल की ग्रीन की वीक तो देखो बहुत बड़ी है, लेकिन ये कैंडल क्या है, बहुत छोटा सा नुन्नू सा कैंडल है, डोजी टाइप का कैंडल है। लेकिन सुनो पांचवा कैंडल क्या बनेगा वो आप सुन लो ध्यान से कि एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल, चार कैंडल, पांचवा कैंडल तो यहाँ पे ग्रीन नहीं आया क्योंकि ग्रीन की वीक तो यहाँ पर बड़ी थी। भाई वो इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि आप जब देख रहे हैं कि मार्केट में चल रहा है यार, ये चल रहा है, चल रहा है, इस टाइप के ऐसे कैंडल अगर बीच में भी कैंडल आते हैं, चाहे तीसरा आ जाए चाहे चौथा आ जाए, इस टाइप के डोजी कैंडल आ जाते हैं, तो भाई बिल्कुल हट जाना। या तो वहां पर डाउन ट्रेंड आएगा या तो अप ट्रेंड आएगा, वहां पर पचास पचास परसेंट का रिस्क ही हो जाएगा। तो पचास परसेंट पे हम एक्यूरेसी पे कभी ट्रेड करते नहीं है, तो वहां से बिल्कुल रफू चक्कर हो जाना और आगे जाके कभी नेक्स्ट ट्रेड पे अपॉर्चुनिटी ढूंढना और खटाखट खटाखट आपका प्रॉफिट भी होने लग जाएगा। नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी देखेंगे तो एक ही पैटर्न में, एक ही चार्ट पे देखोगे अरे आजा आजा मिल जाएगा, डोजी बनाए तो क्या हुआ भाई, डोजी बनाए तो यहाँ पर डो, ये डोजी कैंडल क्या है, डोजी कैंडल मार्केट की दिशा चेंज कर देते हैं। जैसे ये चंद्र ग्रहण वगैरह सारी चीजें वो मिलते हैं ना पूरे, हाँ, क्या नाम है, ग्रहण, ग्रह मिलते हैं, वो ग्रहण पड़ रहा है, कभी सूर्य ग्रहण पड़ रहा है, कभी चंद्र ग्रहण पड़ रहा है, तो ये चीजें होती हैं। तो भाई ये भी, आ, मार्केट के ये डोजी टाइप के कैंडल होते हैं ना, तो पूरी दिशा चेंज कर देते हैं, ठीक है ना। तो भाई प्लीज केयरफुल भी, ठीक है ना। ये पैटर्न मैं क्लोज करता हूँ, ठीक है, फिर लॉन्ग वीडियो हो जाएगी। फिर अब मैं एक इंडिकेटर के बारे में बता देता हूँ, ठीक है। एक इंडिकेटर, ये पैटर्न तो आपको समझ में आ जाएगा, कहाँ ट्रेड लेनी कहाँ ट्रेड नहीं लेनी, वो चीज मैंने फॉर्मूला आप लोगों को समझा भी दिया, ठीक है, बड़े प्यार से आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक को चाहिए कमेंट कर देना। अब देखो सुनो, अब आपको करना क्या माय डियर फ्रेंड्स, तीस सेकंड के ही चार्ट में, तीस सेकंड के ही चार्ट में आपको क्या करना है, एक इंडिकेटर उठाना। क्या उठाना है, एक इंडिकेटर, इंडिकेटर, एलिगेटर, एलिगेटर उठाना है। एलिगेटर उठाने के बाद में आपको सिंपल क्या करना है, तीन की जगह, तीन की जगह लास्ट वाली सेटिंग, देखो एलिगेटर है, ये सेटिंग है, सेटिंग है, तो ये लास्ट वाली जो आ, क्या नाम है, लिप्स, ठीक है, ये वाली जो सेटिंग है तीन की जगह हम कर देंगे यहाँ पर वन। क्या कर देंगे, वन।
वन करने के बाद में my dear friend, my dear friend, my dear friends, yes. अब देखो नेक्स्ट कैंडल, नेक्स्ट कैंडल क्या ट्रेड लूं पहले ये बताओ। नेक्स्ट वाले कैंडल पे, नेक्स्ट वाले कैंडल पे मैं शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड पे देखता हूँ। पुट डायरेक्शन में ट्रेड लिया मैंने। अब देखो ये ट्रेड मैंने पुट डायरेक्शन में ट्रेड ली है। अब देखो क्या होता है, ये कैंडल रेड बनेगा या ग्रीन बनेगा, I don't know, ये तो है ना, I don't know, मुझे क्या पता होगा यार, आप लोगों को पता होगा कि कैंडल क्या बनेगा, बट मैंने किस अकॉर्डिंग लिया आप लोग सोच लेना, समझ लेना। जो चीज मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूँ, लाइव ट्रेड कर रहा हूँ पचास पचास डॉलर की, और आप लोगों के सामने जो कुछ होने वाला है आज, कुछ सब कुछ होने वाला है यार, मजा आ रहा है मुझे, प्रॉफिट हो रहा है इसलिए, ठीक है, मुझे प्रॉफिट हो रहा है क्योंकि मैंने आज बहुत अच्छे से इन सब चीजों पर प्रैक्टिस की, दो दिन से प्रैक्टिस कर रहा था एंड दो दिन से मैं सेल्फ ट्रेडिंग से बहुत अच्छा प्रॉफिट बना रहा था इन सब चीजों पर। तो सोचा यार आप लोगों को बताना चाहिए, क्योंकि आपको पता है कभी भी मैं कोई भी वीडियो लाता हूँ फालतू लेकर आता नहीं हूँ, प्रॉफिट देती है। अब देखो सुनो, यहाँ पर मैंने पचास डॉलर की ट्रेड ली थी पुट डायरेक्शन में, ट्रेड हमारी शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड हुई, ठीक है। अब देखो इसका लॉजिक क्या है, लॉजिक सुन लो। लॉजिक ये है वेरी सिंपल, जब हमने एलिगेटर इंडिकेटर लगाया है तो आपको यहाँ पर तीन लाइनें दिख रही हैं। क्या दिख रही हैं? तीन लाइनें। क्या दिख रही है? तीन लाइनें आपको दिख रही हैं, ग्रीन और दो रेड। इनका फॉर्मूला ऐसा क्या है कि जिस तरीके से ये कैंडल, मतलब जिस तरीके से ये मार्केट चल रही है, ये आपको क्या बताएगा क्या नहीं बताएगा। तो सुनो, ये तीनों लाइनों को बहुत बड़ा रोल है इसमें। क्या है? बहुत बड़ा रोल। कभी भी कोई भी कैंडल, कभी भी कोई भी कैंडल इन तीनों लाइनों में से किसी भी लाइन को ब्रेक करता है तो मार्केट सेम डायरेक्शन जाती है। अगर मार्केट, सुन लो ध्यान से, समझा रहा हूं प्यार से, अगर कोई भी कैंडल इन तीनों लाइनों में से कभी भी किसी भी डायरेक्शन में ब्रेक करता है तो मार्केट सेम डायरेक्शन में जाती है, ये गारंटी है। अगर लॉस भी होता है तो मार्टिकल अवश्य विन होता है। बस आपको एक बात का विशेष याद रखना माय डियर फ्रेंड्स, अगर आप अपना लॉस नहीं चाहते हैं तो, अगर आप चाहते हैं कि इस एलिगेटर को लगा के तीस सेकंड में मैं बहुत तगड़ा प्रॉफिट बना लूंगा, तो यस ये पॉसिबल है, आप बहुत बड़ा प्रॉफिट बना लोगे और तीनों लाइन बहुत अच्छा काम करती है मार्केट में, बट ये कैसे हो पाएगा? तो सुनो, अगर आपको लॉस नहीं चाहिए तो आपको एक चीज से ध्यान रखना है, सुन लो ध्यान से जो चीज मैं आपको बता रहा हूं। कभी भी मार्केट में, कभी भी मार्केट में तीनों लाइनों में से एक कैंडल किसी भी लाइन को ब्रेक करता है, जैसे ये वाला एग्जाम्पल सुन लो ध्यान से, ये रेड कैंडल इन लाइनों को ब्रेक कर रहा है, ब्रेक करने के बाद में नेक्स्ट वाला कैंडल भी अगर आप ट्रेड लेते हैं, मतलब रेड कैंडल ने ब्रेक किया तो रेड कैंडल के आप डायरेक्शन में, डाउन डायरेक्शन में ट्रेड लेंगे, आपकी ट्रेड शॉर्ट शॉर्ट हो जाएगी। जब शॉर्ट शॉर्ट होने के बाद में अगर नेक्स्ट वाला कैंडल ग्रीन बनता है और नेक्स्ट वाला कैंडल ग्रीन बनने के बाद भी अगर लाइन को भी क्रॉस करता है तो आपको सेम डायरेक्शन ट्रेड नहीं लेनी है।
बात समझ में आ गई ना? सेम डायरेक्शन ट्रेड नहीं लेनी है भाई। मैं आपसे हाथ जोड़ के बोल रहा हूं, कभी भी शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड इसमें होने के बाद में पांच कैंडल, चार से पांच कैंडल तक ट्रेड नहीं करना भाई। चार कैंडल तक तो ट्रेड बिल्कुल भी मत करना, बिल्कुल मत करना, बिल्कुल मत करना अगर आप अपना लॉस नहीं चाहते हैं। चाहे मार्केट ग्रीन ने क्रॉस किया तो नेक्स्ट ग्रीन आ जाए, बट आपको ट्रेड नहीं करनी है, बट आपको ट्रेड नहीं करनी, क्योंकि यहां पर इस टाइप के पैटर्न्स में आपको 50-50% ही प्रॉफिट होगा, 50% लॉस होगा, 50% प्रॉफिट होगा, मतलब रिस्की ट्रेड होगी। एक्यूरेसी आपकी 90% 95% की बिल्कुल भी नहीं हो पाएगी। कैसे ये पॉसिबल है? तो सुनो ध्यान से मेरी बातें। यहां पे देखो, यहां पे देखो, ग्रीन कैंडल ने हरी वाली लाइन की वीक को वीक से ब्रेक किया है, नेक्स्ट वाला कैंडल ग्रीन भी आ गया और गैप अप भी ओपन हो गया, तो ये वाला कैंडल हमारा शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड भी विन हो चुकी है, बिल्कुल हो गई है ना। अब देखो फिर ग्रीन कैंडल ने ही देखो दोनों लाइनों को ब्रेक करा है, रेड कैंडल रेड लाइनों को, ग्रीन कैंडल ने दोनों लाइनों को ब्रेक करा है, तो क्या नेक्स्ट कैंडल ग्रीन आ गया? नॉट पॉसिबल यार, नॉट पॉसिबल. मैं सिंपल सा फॉर्मूला बोल रहा हूं, चार कैंडल तक ट्रेड मत करना, शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड मिलेंगी, गारंटी के साथ में बोल रहा हूं, शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड मिलेंगी, इतनी सारी ट्रेड आपको मिलेंगी कि आपको आपके पास में संभाली नहीं जाएंगी। लेकिन कैसे, कैसे होगा ये? बस ऐसे ही होगा कि आपको अगर कोई भी कैंडल ब्रेक करता है, ग्रीन कैंडल जैसे इस लाइन को ब्रेक करता है, तो नेक्स्ट वाला आप ग्रीन के लिए ट्रेड लेते हैं, लॉस होता है तो मार्टिकल पे आपको ये देखो ग्रीन कैंडल बन रहा है और आपकी शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड हो रही है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ग्रीन ने ब्रेक कर दिया तो नेक्स्ट भी ग्रीन ले लूं, बेशक यहाँ पे ग्रीन ने ब्रेक करा है तो नेक्स्ट भी ग्रीन आ गया है, क्योंकि यहाँ पर चांस है ओनली 50-50% का, यहाँ पर आपका लॉस भी होगा, यहाँ भी प्रॉफिट होगा, आप अपने हिसाब से देख लेना। जो मेरे को बताना था वो मैंने बता दिया। अगर आप ऐसी गलती करेंगे तो डेफिनेटली आप प्रॉफिट तो जो भी करेंगे थोड़ा बहुत, लेकिन आप लॉस बहुत बड़ा ले लेंगे। इसलिए बोलूंगा कभी भी कोई भी कैंडल किसी भी लाइन को ब्रेक करता है तो short short trade same direction में ट्रेड लेके चार कैंडल का ब्रेक लेना, चार से पांच कैंडल का ब्रेक लो अच्छे से, उसके बाद में फिर नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी आपको मिल जाए फिर आप ट्रेड कर लेना, आपको डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट ट्रेड मिलेगी। माय डियर फ्रेंड, ये मेरी गारंटी है, ये मेरी गारंटी है, प्रॉफिट होगा आपको, लेकिन जल्दबाजी में ट्रेड करेंगे तो भाई सिंपल सा लॉस होगा आपका, ठीक है, पहली बात, ठीक है। I know आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, बहुत अच्छे से मैंने समझाया है आपको, डिटेल में समझ में आ गया होगा। लाइक कर देना वीडियो को, कमेंट कर देना प्यारा सा, नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए वो मैं उस टॉपिक पे वीडियो ले आऊंगा, प्लस कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आ जाइए मेरे साथ मिलकर प्रॉफिट करो। डेली की 80 से 100 ट्रेड, शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड लो, मेरे साथ मिलकर प्रॉफिट करो, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, नेक्स्ट शॉर्ट शॉर्ट पैटर्न पर, ठीक है। Bye bye, see you, take care guys and love you my family, YouTube family, bye bye, love you.